और Modern History के प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि आखिर किस तरह से 1857 का रिवोल्ट हुआ और उसमें किस किस तरह से किन किन लोगों ने पार्टिसिपेशन किया। साथ ही साथ में हमने ट्राइबल अपराइजिंग और पीजेंट अपराइजिंग को भी जाना था। तो आज हम उसी के आगे का लेक्चर डिस्कस करेंगे जिसमें हम Socio-Religious Reform या मतलब कि हमारे यूनिट 5 को डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं इस लेक्चर को। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं Raja Ram Mohan Roy से। देखिए, Raja Ram Mohan Roy से रिलेटेड मेरे पास आपके लिए एक क्वेश्चन है। सती प्रथा अबोलिशन जो किया था विलियम बेंटिक और Raja Ram Mohan Roy ने, तो वो कौन से ईयर में किया था? तो आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना है। हम बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। Raja Ram Mohan Roy से जो रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि इन्हें राजा की उपाधि किसने दी थी। एक्चुअल में इनका नाम तो राम मोहन रॉय था, तो राजा इन्हें कहने वाले जो पर्सन थे वो थे मुगल बादशाह अकबर सेकेंड। अकबर सेकेंड ने क्या किया कि इन्हें अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए लंदन में पहुंचाया था और इसीलिए इन्हें राजा की उपाधि उन्होंने उस समय दी थी। तो याद रखिएगा, अकबर द्वितीय ने Raja Ram Mohan Roy को राजा की उपाधि दी थी। फिर उसके बाद में याद रखिए 1829 में विलियम बेंटिक और Raja Ram Mohan Roy ने मिलकर सती प्रथा को खत्म किया था, सती प्रथा अबोलिशन किया था। और 1814 में 1814 में इन्होंने आत्मीय सभा का गठन किया था और इसी के साथ में इन्होंने एक समाज की स्थापना की थी 1828 में, 1828 में ब्रह्म समाज की। तो आपको मैंने चार चीजें बताई, आपको याद रखना है कि इन्हें राजा की उपाधि देने वाला था अकबर सेकेंड। उसके बाद में इन्होंने सती प्रथा अबोलिश की विलियम बेंटिक के साथ में मिलकर 1829 में। फिर उसके बाद में इन्होंने आत्मीय सभा का गठन किया 1814 में और ब्रह्म समाज की स्थापना की इन्होंने 1828 में। तो आपको Raja Ram Mohan Roy से रिलेटेड ये चार पॉइंट याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने कई न्यूज़पेपर भी निकाले थे, जैसे कि संवाद कौमुदी। तो संवाद कौमुदी जो है वो इनका ही न्यूज़पेपर है जो कि बहुत ही फेमस है। तो आपको ये याद रखना है कि संवाद कौमुदी न्यूज़पेपर भी जो है Raja Ram Mohan Roy ने लिखा है। अब बात करते हैं अगले रिफॉर्मर की, वो है स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती का जो बचपन का नाम था वो कई exam में पूछा जाता है, तो वो उनका नाम था मूल शंकर। मूल शंकर इनके बचपन का नाम था। और साथ ही साथ में इन्होंने एक समाज की स्थापना की थी जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना इन्होंने 1875 में की थी। और साथ ही साथ में इन्होंने एक स्लोगन दिया था, मतलब एक मोटो दिया था, वो था वेदों की ओर लोटो। तो याद रखिएगा, वेदों की ओर लोटो नारा स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया। आर्य समाज की स्थापना 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती के थ्रू की गई थी। बात करते हैं swami vivekananda के बारे में। swami vivekananda का जो बचपन का नाम था वो याद रखिएगा, कई exam में पूछा जाता है, नरेंद्रनाथ दत्त इनके बचपन का नाम था। रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु थे और खेतड़ी के राजा अजीत सिंह ने इन्हें swami vivekananda नाम से पुकारा था। और खेतड़ी के राजा अजीत सिंह से मेरा मतलब है जयपुर के राजा से, ठीक है।
इनके जन्म दिवस पर ही हम राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। 12 जनवरी 1863 में इनका जन्म हुआ था और 1984 से राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। याद रखिएगा, इनके बचपन का नाम नरेंद्रनाथ दत्त है। रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु हैं और रामकृष्ण परमहंस के नाम पर ही इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी और खेतड़ी के राजा ने इन्हें swami vivekananda नाम से पुकारा था। आपको पता होना चाहिए थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में रशियन एक लेडी थी मैडम ब्लावास्की और यूएसए के उनके साथी थे कर्नल अल्काट ने की थी। तो याद रखिएगा, थियोसोफिकल सोसाइटी 1875 में बनी। इसके जो संस्थापक थे उनमें मैडम ब्लावास्की जो कि रशिया की थी और कर्नल अल्काट जो कि यूएसए के थे, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। फिर आपको पता होना चाहिए एनी बेसेंट के बारे में। एनी बेसेंट जो है वो एक आयरिश लेडी हैं और इन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी की अध्यक्षता की थी और उसके सदस्य भी ये बनी थी। और इसके अलावा इन्होंने एक होम रूल मूवमेंट भी चलाया था इंडिया में 1916 में। इसके हेडक्वार्टर इन्होंने मद्रास हदियार में बनाए थे। होम रूल मूवमेंट जो है वो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा शुरू किया गया था पुणे में, ठीक है, याद रखिएगा इतना। फिर उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट समाज बसते हैं, जैसे कि प्रार्थना समाज। तो प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में बंबई में की गई आत्माराम पांडुरंग के द्वारा। तो याद रखिएगा, प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग के द्वारा मुंबई में 1867 में इसकी स्थापना की गई थी। सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया, इसे भी याद रखिए, सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया को स्थापित करने वाले पर्सन थे गोपाल कृष्ण गोखले। 1905 में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। विधवा पुनर्विवाह से रिलेटेड ईश्वर चंद्र विद्यासागर को याद रखिए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि विधवा पुनर्विवाह में किसने ज्यादा योगदान दिया, तो वो थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर। फिर आपको याद रखना है सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज की स्थापना करने वाली जो थी jyotiba phule. तो jyotiba phule ने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी। सो गाइस, ये थी यूनिट 5 जिसमें हमने सोशल रिफॉर्मर्स के बारे में जाना, उनके कुछ सोशल सोसाइटीज के बारे में जाना। और अब हम पढ़ेंगे यूनिट 6 को, जिसके अंतर्गत हम कंपनी के अधीन जो गवर्नर जनरल्स थे उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो उनसे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स रहेंगे और कुछ उनके नाम रहेंगे जिनको आपको याद रखना है, क्योंकि exam में कई बार क्वेश्चन बन के आता है कि कौन से गवर्नर जनरल के बाद में कौन सा गवर्नर जनरल था, फर्स्ट कौन था, लास्ट कौन था, तो ये आपको याद रखना है। तो शुरू करते हैं इस यूनिट को, और इस यूनिट से रिलेटेड मेरे पास आपके लिए एक क्वेश्चन है कि किस गवर्नर जनरल के टाइम पर पहली सेंसस, पहली जनगणना की गई थी। तो कीजिएगा आंसर कमेंट सेक्शन में। हम बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। हम इस टॉपिक को कुछ इस तरह से पढ़ेंगे जिसमें हम पहले governer of bengal की बात करेंगे, फिर हम Governer General of bengal की बात करेंगे, फिर हम Governer General of India की बात करेंगे, एंड देन लास्ट में हम Viceroy ऑफ इंडिया को पढ़कर इस टॉपिक को खत्म करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम बंगाल के गवर्नर की, और इसमें आपको एक नाम याद रखना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रॉबर्ट क्लाइव। तो रॉबर्ट क्लाइव जो है वो बंगाल के पहले गवर्नर थे, governer of bengal जिन्हें हम कहते हैं। इनके टाइम पर ही प्लासी का युद्ध हुआ था 1757 में। तो आपको याद रखना है पहले बंगाल के गवर्नर कौन बने, रॉबर्ट क्लाइव, और साथ ही साथ में प्लासी का युद्ध भी इनके टाइम पर हुआ है।
इसके साथ ही याद रखिए कि जो बंगाल के अंतिम गवर्नर थे वो थे वॉरेन हेस्टिंग। तो वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के अंतिम गवर्नर थे। वॉरेन हेस्टिंग बंगाल के गवर्नर आखिरी थे। साथ ही साथ में ये बंगाल के जो गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, उसमें वॉरेन हेस्टिंग का नाम प्रथम पे आता है क्योंकि उन्हीं के टाइम पर इस पोस्ट को एंड किया गया, मतलब गवर्नर ऑफ बंगाल को खत्म करके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाई गई, जिसमें जो पहले गवर्नर जनरल थे वो थे वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग के बारे में आपको याद रखना है कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 का इन्हीं के टाइम पर लाया गया था। आखिरी गवर्नर जनरल के बारे में भी याद रखिए, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो आखिरी थे वो थे विलियम बेंटिक। अगले जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हैं वो है लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इन्हें भारतीय सिविल सेवा का जन्मदाता कहा जाता है, पुलिस सेवा का जन्मदाता कहा जाता है। जो हमारी परमानेंट सेटलमेंट एक पॉलिसी थी उसे भी इन्होंने ही चालू किया था। कॉर्नवालिस कोर्ट का निर्माण भी इन्होंने किया था। तो इस तरह से लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कई वर्क किए। तो याद रखिएगा जो second governor general of India थे वो थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। फिर उसके बाद में याद रखिए लॉर्ड वेलेस्ली के बारे में। लॉर्ड वेलेस्ली ने सहायक संधि यानी कि सब्सिडरी अलायंस की शुरुआत की थी। उसके बाद में जो अगले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे वो थे लॉर्ड मिंटो फर्स्ट, फिर उसके बाद में लॉर्ड हेस्टिंग। तो लॉर्ड हेस्टिंग जो है इनके टाइम पर पिंडारियों जो थे, पिंडारी जो जिसके ऊपर पिक्चर बनी हुई है, उन पिंडारियों का दमन हुआ था। इसके बाद में क्या हुआ, एक चार्टर एक्ट आया 1833 का, जिसके through governor general of Bengal को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। और उसमें जो पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने वो थे विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक के टाइम पर ही आपको पता होगा 1829 में सती प्रथा का अबोलिशन हुआ। फिर आपको याद रखना है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो आखिरी थे वो थे Lord Canning. Lord William Bentinck से रिलेटेड तो आपको बस एक ही चीज याद रखनी है कि सती प्रथा का उद्गमन यानी कि उसे अबोलिश किया गया था 1829 में इन्हीं के टाइम पर raja rammohan roy की मदद से। के बाद में आते हैं चार्ल्स मेटकाफ। चार्ल्स मेटकाफ जो थे इन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि इन्होंने प्रेस से रिलेटेड कई नियम कानून बनाए थे। फिर उसके बाद में आए लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड से रिलेटेड आपको कुछ भी याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखिए कि जो ग्रैंड ट्रंक रोड है उसका निर्माण इन्हीं के टाइम पर हुआ था। लॉर्ड एलनबरो। लॉर्ड एलनबरो के टाइम पर ही दास प्रथा का उद्गमन यानी कि दास प्रथा एबोलिशन हुआ था, स्लेवरी जो थी वो अबोलिश की गई थी। और फिर उसके बाद में आए लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी बड़े ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इन, इनका ईयर भी एक exam में पूछा गया था कि इनका कार्यकाल कब से लेके कब तक का था, तो याद रखिएगा 1848 से लेकर तो 1856 तक इनका कार्यकाल रहा। इन्होंने जो कोहिनूर हीरा था वो महारानी विक्टोरिया को भेज दिया था। इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी कि व्यवगत सिद्धांत, जिसे हम हड़प नीति का सिद्धांत भी कहते हैं, जिसके थ्रू क्या करते थे कि अगर आपके राज्य में कोई अगला रूलर नहीं है, कोई संतान नहीं है, तो उस स्टेट को, उस राज्य को ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने अधीन में ले लेगी, जिसके थ्रू सतारा जो महाराष्ट्र में एक राज्य था उसे इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया था।
साथ ही साथ में याद रखिएगा वुड डिस्पैच जो है वो इन्हीं के टाइम पर आया था। भारत में इन्हें रेलवे का जनक कहा जाता है। पीडब्ल्यूडी यानी कि पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की स्थापना भी इन्होंने ही की थी। लोक सेवा विभाग की स्थापना भी इन्होंने ही की थी और जो बिजली से संचालित तार सेवा थी वो इन्होंने शुरू की थी। फिर बारी आती है भारत के Viceroy की, Viceroy ऑफ इंडिया की। तो जो पहले Viceroy थे वो थे लॉर्ड कैनिंग और जो आखिरी थे वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। तो अब हम इनके बारे में डिस्कशन करना शुरू करते हैं कि आखिर इन्हें कब से लाया गया। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन में जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो उसके बाद में एक चार्टर एक्ट लाया गया जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1857 कहा जाता है। उसके थ्रू क्या किया गया, जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट थी उसे चेंज कर कर Viceroy में कन्वर्ट कर दिया गया, जिसमें जो पहले Viceroy बने वो थे लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जो थे वो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल बने और साथ ही साथ में ये पहले Viceroy भी बने। और इन्हीं के टाइम पर जो 1857 का रिवोल्ट है वो हुआ था। तो याद रखिएगा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि 1857 का रिवोल्ट किस लॉर्ड के टाइम पर या फिर किस Viceroy के टाइम पर हुआ, तो याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग के टाइम पर वो हुआ था। विडो रीमैरिज एक्ट भी इनके टाइम पर ही लाया गया था। याद रखिएगा विडो रीमैरिज एक्ट हो गया, ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और पहले Viceroy बने। साथ ही साथ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी इनके टाइम पर ही हुई थी। अगले viceroy Lord Mayo. Lord Mayo जो है उन्हीं के टाइम पर प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में, यानी कि फर्स्ट सेंसस जो हुआ 1872 में, वो लॉर्ड मेयो ने ही शुरू किया था। तो आपको इनसे रिलेटेड बस एक फैक्ट याद रखना है कि जो पहली सेंसस है वो 1872 में लॉर्ड मेयो ने शुरू करवाई थी। फिर उसके बाद में आते हैं Lord North Brook. North Brook के टाइम पर स्वेज नहर जो थी वो खुली थी, बस आपको इतना याद रखना है। आते हैं अगले लॉर्ड, वो हैं लॉर्ड लिटन। लॉर्ड लिटन ऐसे Viceroy हैं जो कि भारत में जब भयानक अकाल पड़ा था उस समय भी इन्होंने दिल्ली दरबार लगा दिया था। दिल्ली दरबार में क्या हुआ था, महारानी विक्टोरिया को केसरे हिंद की उपाधि दी गई थी। तो याद रखिएगा केसरे हिंद की उपाधि दिल्ली दरबार में लॉर्ड लिटन के थ्रू उन्हें दी गई थी। और साथ ही साथ में इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, जिसके थ्रू आप अपनी रीजनल लैंग्वेज में कोई न्यूज़पेपर नहीं छाप सकते, वो भी इन्होंने शुरू किया था। फिर आए अगले लॉर्ड, वो थे लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो कि लॉर्ड लिटन के थ्रू लगाया गया था उसे हटा दिया। और जो एक्चुअल में जो सेंसस हुए हैं वो हुए हैं लॉर्ड रिपन के टाइम पर 1881 में। तो 1872 में लॉर्ड मेयो ने शुरू जरूर किया, पर एक्चुअल में उसे करवाने वाले थे लॉर्ड रिपन, जिन्होंने अच्छे से उसे करवाया था। फिर उसके बाद में अगले Viceroy हैं वो है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन से रिलेटेड आपको कुछ भी याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखिएगा कि इन्हीं के टाइम पर कांग्रेस की स्थापना की गई थी 1885 में। फिर आते हैं अगले viceroy Lord Lansdowne. Lord Lansdowne के बारे में आपको कुछ भी याद नहीं रखना है। फिर आते हैं अगले viceroy Lord Curzon. Lord Curzon ने इंडियन आर्कियोलॉजिकल सर्वे की स्थापना 1904 में की थी। साथ ही साथ में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल की स्थापना भी इन्होंने की थी। बस आपको इतने फैक्ट इनके बारे में याद रखना है। फिर आए अगले Viceroy Lord Minto second.
Lord Hardinge second. Lord Hardinge second के टाइम पर राजा जॉर्ज पंचम, किंग जॉर्ज फाइव जो थे वो इंडिया में आए थे 12 दिसंबर 1911 को, और जब वो आए थे तो उन्होंने बंगाल विभाजन को रद्द किया था। ये हम आने वाले लेक्चर्स में भी डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद में अगले लॉर्ड आए, वो थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। उनके बाद में आते हैं लॉर्ड रीडिंग, और इनके टाइम पर ही मोपला विद्रोह हुआ था, जो कि हमने पीजेंट अपराइजिंग वाले पार्ट में पढ़ा। उसके बाद में आते हैं लॉर्ड इरविन, और लॉर्ड इरविन के टाइम पर साइमन कमीशन इंडिया आया था। बस आपको इतना इनके बारे में याद रखना है। फिर आए लॉर्ड वेलिंगटन, और लॉर्ड वेलिंगटन के टाइम पर ही जो सेकेंड गोलमेज सम्मेलन था, जो सेकेंड गोलमेज राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, वो हेल्ड हुई थी। फिर उसके बाद में आते हैं लॉर्ड लिनलिथगो। लिनलिथगो के टाइम पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, बस आपको इतना याद रखना है। फिर आए लॉर्ड माउंटबेटन, जो कि 1947 से लेकर 1948 तक, मतलब भारत की आज़ादी से पहले और भारत की आज़ादी के बाद तक जो कि Viceroy बने रहे, वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। और इन्हीं के टाइम पर भारत और पाकिस्तान अलग-अलग हुए थे। फिर उसके बाद में जो हमारे आज़ाद भारत के जो पहले भारतीय थे जो कि गवर्नर जनरल या फिर Viceroy बने थे, वो थे सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया तो गवर्नर जनरल का पद जो था उसे खत्म करके इसे राष्ट्रपति पद में कन्वर्ट कर दिया गया और पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। तो गाइस आज के लेक्चर में बस इतना ही। तो हमने इतनी सारी डिटेल जानी। अगर आपको ये डिटेल अच्छी लगी तो प्लीज इस लेक्चर को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके बाद में हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे यूनिट 7 को, जिसमें हम इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।